नमस्कार, मैं हूं नगमा और आप देख रहे हैं Hum Log. और आज Hum Log में हम ये चर्चा करेंगे कि क्या कलाकारों को सरहद से बांधे जाना जो है वो सही है, क्योंकि हाल ही में Ghulam Ali साहब हिंदुस्तान में बल्कि बम्बई में परफॉर्म करने वाले थे, लेकिन वहां पर वो नहीं परफॉर्म कर सके। जगजीत सिंह के लिए एक ट्रिब्यूट थी, श्रद्धांजलि थी जिसमें उनको परफॉर्म करना था, लेकिन Shiv Sena को इस पर बहुत ऐतराज़ था और इस वजह से, उस डर से उनका कार्यक्रम आखिर रद्द हुआ और उसके बाद उन्हें Pakistan वापस जाना पड़ा। वैसे Shiv Sena ने जो ये ऐतराज़ जताया है वो कोई नया नहीं है। उन्नीस सौ इक्यानवे में भी आप लोगों को याद होगा कि एक क्रिकेट पिच पिच उन्होंने खोद डाली थी ताकि वहां पर जो है वो मैच ना हो सके। दिल्ली और आगरा में भी उसके बाद उन्होंने क्रिकेट पिच को खोद दिया था। उसके अलावा उन्होंने 2015 के अप्रैल में उनके विरोध की वजह से आतिफ असलम का प्रोग्राम जो वो कैंसिल हुआ था। 2013 में Shiv Sena ने हॉकी में भी अड़ंगा लगाया था और उनको भी यहाँ पर पाकिस्तानी प्लेयर्स जो थे उनको यहाँ पर हिस्सा नहीं लेने लेने दिया था। और 2010 में जब आईपीएल का ऑक्शन होना था तो एक बड़ी एम्बैरेसमेंट सी थी, एक शर्मनाक बात हुई थी कि जो पाकिस्तानी खिलाड़ी थे उनके बोली लगाने वाले कोई नहीं थे और शाहरुख खान ने उसके ऊपर ट्वीट किया कि ये सही नहीं है कि पाकिस्तानी खिलाड़ियों को कोई उनकी बोली नहीं लगा रहा है। उसके बाद उनकी जो फिल्म चल रही थी माय नेम इज़ खान, उसके उसका विरोध शुरू हो गया और जिस जिस पिक्चर हॉल में ये फिल्म थी उसके बाहर में बड़ी तादाद में पुलिस वालों को खड़ा करना पड़ा। अब इस दफ़ा जब Ghulam Ali साहब को परफॉर्म करना था तो भी महाराष्ट्र सरकार ने ये वादा किया कि हम सुरक्षा देंगे, बावजूद इसके वो कमजोर पड़ गए और Shiv Sena उस पर हावी थी और आखिरकार ये प्रोग्राम रद्द हुआ। तो हम ये चर्चा करेंगे आज कि क्या ये सही है कि कलाकार जो सरहद के दोनों तरफ आते जाते हैं और वहां पे परफॉर्म करते हैं उनको भी इस चीज से, इस पॉलिटिक्स से बांधा जाए। मैं आ, हमारे साथ तमाम पैनलिस्ट मौजूद हैं, लेकिन जो हमारे साथ ऑडियंस है मैं उनकी उनकी राय पहले जानना चाहूंगी कि आप लोग जो हैं आपका क्या कहना है। आप कहेंगे आप
नवाज शरीफ को प्रधानमंत्री साहब ने यहाँ पर अपनी स्वेयरिंग इन सेरेमनी में बुलाया था, तो Shiv Sena ने क्यों नहीं ऑब्जेक्शन किया था उसके ऊपर?
हाँ। जी ठीक है, जबकि Shiv Sena और बीजेपी की मिलीजुली सरकार है।
यस, दिस मिली मिली जुली सरकार है वहां पर।
क्विकली, ओके, आप बताइए।
मैम, राजनीति अलग होती है, लेकिन जो गायक होते हैं इनको सीमाओं में बांधना कहीं ना कहीं गलत है, क्योंकि इनकी एक कला है जो दोनों देशों को जोड़ती है आपस में।
हम्म ठीक है, माइक उधर बढ़ाएंगे। हम्म
कलाकार क्या सिर्फ Pakistan में होते हैं, हिंदुस्तान में नहीं? तो फैंटम फेस्ट जैसी फिल्म को अगर Pakistan में बैन किया जाता है तो हम नहीं चाहते कि पाकिस्तानी जो कलाकार है वो हमारे यहाँ आके परफॉर्म करें।
हम्म
मैं बिल्कुल Shiv Sena के समर्थन में हूँ।
ओके,
जब हमारी पिक्चरें वहाँ पे पैसा नहीं कमा सकती तो हम उन्हें यहाँ बुला के करोड़ों की सिक्योरिटी दे के उनका शो क्यों होस्ट करवाएं?
उनको मौका क्यों दें? मैं वापस आऊंगी आप लोगों के पास। मैं अपने पैनलिस्ट को इंट्रोड्यूस कर दूं पहले और ये जो आपके कुछ व्यूज हैं उनको मैं उन तक लेने जाना ले जाना चाहती हूं। मैं अब आपको बता दूं कि हमारे साथ जावेद बशीर साहब हैं जो कि पाकिस्तानी गायक हैं, अरविंद भोसले हैं जो Shiv Sena के प्रवक्ता हैं, अशोक पंडित हैं फिल्म डायरेक्टर। ये तमाम लोग हमारे साथ बॉम्बे से जुड़ रहे हैं। यहाँ पर हमारे साथ कमला भसीन है सामाजिक कार्यकर्ता, कपिल मिश्रा Art और कल्चर के मिनिस्टर दिल्ली सरकार में, और संजय रजौरा जो कि सिटारिस्ट हैं, काबुल ऋषि गायक है, Manu Kohli executive member Roots to Roots. Kamla Bhasin, आपने सुना कुछ व्यूज यहाँ पर, और एक जो व्यू था, Hum Log ऐसा सोच रहे थे कि शायद ज्यादातर लोग Shiv Sena के खिलाफ होंगे और कहेंगे कि सरहद से नहीं बनना चाहिए Artist को, पर यहाँ पे कुछ लोग हैं जो कह रहे हैं कि जब हमारे कलाकार वहां नहीं परफॉर्म कर सकते, उनकी फिल्मों को वहां रोका जाता है, विरोध होता है, तो यहाँ हम उनको क्यों मौका दें?
अगर कोई दूसरा एक गलती करता है तो क्या हम सबको भी वही गलती करनी चाहिए? क्या हमें लगता है कि वो जो कर रहे हैं वो ठीक है?
जी।
मेरा ये मानना है कि अगर कलाकार मोहब्बत के पक्ष में है, अगर कलाकार अमन के लिए बोल रहे हैं, तब उनकी सरहद नहीं होनी चाहिए। और कलाकार भी हमेशा मोहब्बत के पक्ष में नहीं होते। तो मेरा मानना है कि ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण था कि हमने उस कलाकार को रोका जो हमारे एक कलाकार जगजीत सिंह को
जी। हम्म
ट्रिब्यूट देने आए थे, उनकी इज्जत करने आए थे, और उनको रोकना।
जी।
और हमें देखना होगा कि भाई Pakistan में जो लोग आतंक फैलाते हैं उनको जरूर रोकिए, मगर हर पाकिस्तानी आतंकी नहीं है, ठीक वैसे जैसे हर हिंदुस्तानी आतंकी नहीं है।
हम्म। जी।
ये बात है।
जी। अरविंद भोसले Shiv Sena के प्रवक्ता हैं। अरविंद भोसले साहब, आप क्या कहेंगे? Shiv Sena का ये पैटर्न रहा है कि वो हमेशा इस किसी भी परफॉर्मेंस के, किसी पाकिस्तानी Artist खिलाड़ी के यहाँ आने पर ऑब्जेक्ट करती है, तो क्या आपको लगता है सिर्फ आप लोग नेशनलिस्ट हैं, बाकी नहीं? क्योंकि यहाँ पे कपिल मिश्रा बैठे हैं, दिल्ली सरकार ने तो उनको इनवाइट किया यहाँ परफॉर्म करने के लिए Ghulam Ali साहब को।
पहली श्रद्धांजलि देना चाहूंगा जो तेईस हजार पाँच सौ से ज़्यादा इस देश के जवान मारे गए हैं विदाउट वॉर। ये इतरफा जो प्यार की बातें जो हो रही है, कई लोगों के जो मोहब्बत के जो एक तरफा जो जो सुर है यहाँ पर, वो कब तक चलते रहेंगे। और रहा सवाल यह है कि अगर समझो हमें जिंदा रहने के लिए जो सांस लेनी पड़ती है, अगर हमारी कला, हमारी Art, हमारी संस्कृति अगर हमारी सांस है, तो हमारे देश का अभिमान या हमारी आबरू है, हमारी इज्जत है।
हम्म
और सांस छोड़कर, हमारी आबरू छोड़कर हम सांस नहीं ले सकते।
ठीक है, संजय रजौरा, आप जवाब देना चाहेंगे इसका?
इसलिए हमें इस बात पे गौर करना होगा।
ये जो बैन इन्होंने करने की कोशिश करी है, उनको रोकने की कोशिश करी है, खाली सिंबॉलिक है, इससे हासिल कुछ नहीं हुआ, क्योंकि आजकल इंटरनेट है और आज भी रेडियो पे वो गा रहे हैं और पूरे हिंदुस्तान में फिर गा रहे हैं, तो ये सिर्फ दिखाने के लिए है।
यूट्यूब पे
और दूसरी बात, ये बम्बई को एज अ सिटी ये डिसाइड करना पड़ेगा कि वो किस साइड है, क्योंकि वो कहने को दुनिया की सबसे बड़ी कॉस्मोपॉलिटन हो जाती है, लेकिन वहां पे यही काम सबसे ज्यादा होते हैं।
आप तो वहां गए हैं Pakistan, आपने परफॉर्म किया है, ऐसी तैसी डेमोक्रेसी बड़ी हिट, बड़ा हिट रहा वहां पर, कैसा माहौल आपको वहां पे मिला?
जी जी जी, मुझे तो ना किसी ने बैन किया ना किसी ने परेशान किया, बल्कि मेरे टिकट तो ज़्यादा महंगे बिकते हैं वहाँ पे।
<laughs> इंडियन Artist हैं, उनके टिकट ज्यादा महंगे बिकते हैं। अशोक पंडित जी, कहीं क्या ये इनसिक्योरिटी है कि अगर वहां के कलाकार यहाँ आएंगे या या यहाँ के वहां जाएंगे तो जिन लोगों को यहाँ काम मिल रहा है उसमें कुछ आप लोगों को प्रॉब्लम आ जाती है, दिक्कत क्या है आखिर? क्यों इसका इतना विरोध है कि अगर वहां के कलाकार यहाँ के परफॉर्म करें या गाएं या एक्ट करें?
नगमा जी, अ, कुछ चीजें मैं अ, बहुत क्लियर रूप से कहना चाहता हूं। एक तो अ, हमारे देश के कलाकार जो हैं उनको कोई रिप्लेस नहीं कर सकता और हमारे देश के कलाकारों को रिप्लेस करने वाला आज तक कोई पैदा नहीं हुआ है, तो ये बात आप अपने दिमाग से निकाल लीजिए।
हम्म। हम्म। अच्छा।
आपने एक चीज कही कि लड़ाई नहीं चल रही है।
हाँ।
लड़ाई दो किस्मों की होती है, एक डिक्लेयर्ड वॉर होती है और अनडिक्लेयर्ड वॉर होती है। हमारा देश पाकिस्तानी जैसे रोग नेशन के रीजन की वजह से आज तक अनडिक्लेयर्ड वॉर पिछले 50 साल से सह रहा है। मैं खुद Pakistan के आतंकवाद का शिकार हूं, मैं विक्टिम हूं और Pakistan की वजह से हमारे साढ़े तीन चार लाख कश्मीरी पंडित इस देश में निर्वासित कैंपों में अपना जीवन बिता रहे हैं। बात कलाकार की नहीं है, कलाकार की हम इज्जत करते हैं, हमें Ghulam Ali से या जावेद बशीर से इंडिविजुअली कोई ऐतराज नहीं है।
जी।
मैं एक सवाल पूछना चाहता हूं जावेद बशीर से और Ghulam Ali साहब से, छब्बीस ग्यारह का अटैक, इतने हमारे जवान मारे गए हैं, क्या Ghulam Ali साहब ने, with due respect to him, या जावेद बशीर ने Mumbai में पैसे कमाते हुए इस चीजों का खंडन किया है? क्या इन लोगों ने हमारे विक्टिम्स के लिए कोई शोज ऑर्गेनाइज किए हैं?
ठीक है।
जिस तरीके से जब Pakistan में बच्चे मारे गए थे, जिस तरीके से जिस तरीके से जब Pakistan में बच्चे मारे गए थे, हिंदुस्तान का हर कलाकार, हर हिंदुस्तानी ने उसको कंडेम किया था ओपनली और कहा था कि बच्चों पर अटैक, बच्चों को मारना यह गलत बात है।
जी जी। हम्म हम्म। आपने बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट उठाया है, जावेद बशीर साहब को इसका जवाब देने दीजिए।
Artist Artist है, ठीक है, लेकिन Artist Artist एक सेकंड, एक सेकंड नगमा जी, नगमा नगमा जी एक सेकंड, Artist खुदा नहीं होता, पहले देश उसके बाद Artist, पहले देश उसके बाद कलाकार।
जावेद बशीर साहब, हाँ कहिए।
कितने शोज किए इन्होंने हमारे देश के विक्टिम्स के लिए।
मैं हर तरह की दहशतगर्दी को कंडम करता हूँ, चाहे दुनिया में किसी जगह पे भी हो रही हो, किसी खित्ते के भी हो, कौन कर रहा हो, मैं सारी दहशतगर्दी को कंडम करता हूँ।
जी। हम्म।
बट मैं सियासत के साथ म्यूजिक को इस तरह नहीं ले,
आप कहिए Pakistan को कंडेम करता हूं जावेद साहब, आप ये कहिए कि छब्बीस ग्यारह को जो Pakistan ने अटैक किया था वो गलत है, आप ये कह दीजिए बस।
बोलने दीजिए।
उनको बोलने दीजिए।
आज भी मैडम लता जी का सबसे बड़ा फैन मैं बैठा हूं, ऑन एयर कह रहा हूं, और लाखों लोग आज भी लता मंगेशकर के फैन हैं, आशा जी के फैन हैं, मैं उनका खुद फैन हूं।
हम्म हम्म। जी। हम्म।
हरीश जी को मैं बहुत पसंद करता हूं, जगजीत साहब को मैं बहुत पसंद करता हूं, रूप कुमार राठौर को मैं बहुत पसंद करता हूं, सुरेश वाडेकर जी को मैं बहुत पसंद करता हूं। आज जितना श्रेया घोषाल और सुनिधि चौहान का वहां नाम है, हर Pakistan के कोने कोने में हर रोज इंडियन गाने बजते हैं।
जी।
तो इसका मतलब है कला एक और मजहब है, कला एक और चीज है।
हम्म।
क्योंकि आज जितने वहां Pakistan के लता जी को सुनते हैं वो पाकिस्तानी फैंस हैं, जब हम यहाँ आते हैं तो हमारे फैंस हैं।
जी।
ये I think music के फैंस को हर्ट करना या उनको रोकना, आई थिंक ये दोनों मुल्कों का नुकसान है।
रूट्स टू रूट से हैं आप, और रूट्स टू रूट्स का मतलब ही है कि अपनी जड़ों तक जाने का रास्ता ढूंढना। तो आप लोग लगातार इस तरह के कार्यक्रम ऑर्गेनाइज करते हैं। कुछ दिन पहले अजोका थिएटर भी यहाँ पर आया था, उन्होंने परफॉर्म किया। आप अपने यहाँ के कलाकारों को Pakistan भी ले जाते हैं आप लोग?
बिल्कुल लेके जाते हैं। हम शुभा जी को ले जा चुके हैं, हम राजस्थानी फोक Artist को यहाँ से ले जा चुके हैं।
जी।
और रूट्स टू रूट्स का एक बहुत बड़ा जो प्रोग्राम है वो है एक्सचेंज फॉर चेंज, जिसमें जो दुनिया का पहला ऐसा ओरल हिस्ट्रीज प्रोग्राम है जिसमें Pakistan के बच्चों को India लाया जाता है और India के बच्चों को Pakistan हर साल हम लेके जाते हैं, जहाँ पे ये लोग साल भर ये बच्चे इस एक कॉन्सेप्ट से कि ये आने वाली नस्लें हैं और इनमें वो पुराने घाव नहीं हैं, इसलिए ये लोग एक नई स्लेट पे, क्लीन स्लेट पे शुरू कर सकते हैं दोस्ती, और ये फ्यूचर के डिसीजन मेकर्स हैं।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी। तो जो अरविंद भोसले अशोक पंडित अभी कह रहे हैं कि आप वो जो कलाकार यहाँ रहे हैं वो सिर्फ मकसद है पैसा कमाना, आप टेररिज्म को कंडेम नहीं करते हैं।
जी बिल्कुल भी नहीं।
कभी आप लोगों को ये एहसास हुआ कि आप बड़ा एंटी नेशनलिस्ट काम कर रहे हैं?
नहीं, मैं एक बात पूछना चाहती हूँ कि अगर हम कल्चर रोक देते हैं आज, इस वक्त हम ये कह रहे हैं कि टेररिज्म और कल्चर साथ साथ नहीं चलने चाहिए, यही कह रहे हैं ना हम।
हम्म। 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 जी। हम्म। हम्म।
मैं पूछना चाहती हूँ, आज हम कल्चर रोक देते हैं, क्या रह जाएगा? सिर्फ टेररिज्म?
हम्म।
क्या हम ये गारंटी से कह रहे हैं कि आज हम कल्चर रोक देते हैं, दोनों मुल्कों से Artist का एक्सचेंज रोक देते हैं, तो उससे टेररिज्म, आतंकवाद बंद हो जाएगा?
जी।
बिल्कुल भी नहीं, मुझे नहीं लगता ऐसा होगा, क्योंकि किसी भी दो कॉन्फ्लिक्टिंग मुल्कों में दुनिया के कल्चर ही वो चीज है जो एक इंसाइट देता है दोनों लोगों के माइंड्स में, एक सॉफ्टन करता है स्टैंड।
हम्म। हम्म। हम्म।
वहां के लोग, मैं Pakistan कई बार जा चुकी हूँ काम के लिए, वहां के लोग हमसे बेइंतहा मोहब्बत करते हैं, उसी तरह जैसे हम करते हैं यहाँ से।
जी। जी जी।
हमारे Artist को जितनी मोहब्बत वहां मिलती है वो वैसे ही है जितनी उनके Artist को हम यहाँ पे मोहब्बत और इज्जत देते हैं।
हम्म। ठीक है। कपिल मिश्रा जी, आप, आप लोग Mumbai में उन्होंने वो नेशनलिज्म के नाम पे रोक रहे हैं प्रोग्राम को और आप यहाँ उनको दावत दे रहे हैं परफॉर्म करने के लिए, तो आप ये एंटी नेशनल काम क्यों करने को तैयार हो गए हैं भाई?
देशभक्ति है या उनका एजेंडा क्या है, ये थोड़ा सोचना पड़ेगा Shiv Sena का। अभी पंद्रह दिन पहले मैं Mumbai में था, Mumbai में था, वहां पर एक कार्यक्रम था, आदित्य ठाकरे भी मेरे साथ उस प्रोग्राम में थे, हम दोनों अगल बगल की कुर्सी में बैठे थे और राहत फतेह अली खान ने उस प्रोग्राम में परफॉर्म किया, आदित्य ठाकरे ने कोई विरोध नहीं किया उसका।
बताओ जी, बताओ।
अच्छा। हम्म।
उसके बाद मैं एक चीज और कहना चाहता हूं, आज हम हिंदुस्तान में सबसे बड़ा आतंकवादी दाऊद इब्राहिम को मानते हैं।
हम्म। हम्म।
दाऊद इब्राहिम का रिश्तेदार है जावेद मियांदाद, रिश्तेदारी है, बेटी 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 दामाद का रिश्ता है साहब।
शादी हुई है। हम्म। हम्म।
जावेद मियांदाद को बाल ठाकरे ने अपने घर पे लंच पे बुलाया, सारे इंटरनेट पे फोटो पड़ी हुई है।
क्या अब Shiv Sena ये कहती है कि बाल ठाकरे देशद्रोही था, बाल ठाकरे गद्दारी कर रहा था पाकिस्तानियों, क्योंकि दाऊद इब्राहिम आतंकवादी है, उसका रिश्तेदार जावेद मियांदाद उसके साथ चाय नाश्ता कर रहे थे, बाल ठाकरे अपने घर पे बुलाया था। तो ये देशभक्ति नहीं है, ये अवसरवादी हैं, फूट डालने वाले लोग हैं, मुद्दों से भटक गए हैं, सोच रहे हैं अब जनता ये ना पूछे कि महंगाई कम क्यों हो गई, जनता कम क्यों नहीं हो रही, जनता ये ना पूछे कि भैया विकास क्यों नहीं हो रहा, तो हिंदू मुसलमान भारत Pakistan कर दो।
लेकिन उनका एक बात तो है कि बीजेपी और Shiv Sena वहां पे मिली सरकार है, लेकिन वो तो बीजेपी की बात भी नहीं मान रहे।
नहीं, मैं मैं एक चीज और कहना चाहता हूं इसमें, अगर Shiv Sena को सवाल उठाना है, आज हमारा सैनिक मर रहा है बॉर्डर पे, मेरे को हमें दर्द होता है, आतंकवादी हमले हो रहे हैं आज कश्मीर में, लेकिन सरकार तो मोदी जी की है, वो तो आम भेज रहे हैं नवाज शरीफ को, वो तो साड़ी भेज रहे हैं गिफ्ट में।
हम्म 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 ठीक
अभी अगले साल नरेंद्र मोदी Pakistan जा रहे हैं, अगले साल Pakistan दौरे की पूरी योजना तैयार है।
हम्म अरविंद भोसले आपका जवाब देना चाहेंगे, आपने कई बातें उठाई, वापस आऊंगी आपके पास।
क्यों? लेकिन एक मिनट, एक आखिरी चीज, एक आखिरी Ghulam Ali साहब के बारे में बोल देना चाहता हूं, एक आखिरी लाइन कहना चाहता हूं।
हाँ। हाँ
हिंदुस्तान का बच्चा बच्चा जो बड़ा हुआ है ना, Ghulam Ali साहब को, जगजीत सिंह साहब को सुनकर बड़े हुए, मोहब्बत होती है तो इनकी गजल सुनने के बाद होती है।
हम्म <laughs> ये
मेरे को लगता है साहब आप ये आप ये छोटी राजनीति कर लो, आप इसे रोक नहीं पाओगे।
हाँ
इवेंट मैनेजमेंट एसोसिएशन ऑर्गेनाइजेशन जो है, जिन्होंने ताज लैंड्स के बारे में उन्होंने डिक्लेरेशन दिया, उन्होंने अपने खुलासा दिया है कि युवा सेना के चीफ जो है आदित्य ठाकरे, उनका और इन राहत अली फतेह साहब जो कोई है, उनका उस प्रोग्राम का कोई लेना देना नहीं।
जी
वो तो मैं वहीं बैठा था।
रहा सवाल ये पाकिस्तानी कोई Artist जो यहाँ पे आते हैं, परफॉर्म करके चले जाते हैं, अपनी पहचान छुपा के यहाँ पे आते हैं, कोई मेडिकल वीजा पे आता है, परफॉर्म करता है, चला जाता है।
हम्म
अगर समझो जो प्रोग्राम डिक्लेयर है तो जहां पर हमसे हो सकता है हम लोग उसका विरोध करेंगे।
हम्म बॉलीवुड में लोग काम कर रहे हैं, वो मेडिकल आइडेंटिटी छुपा के कैसे काम करेंगे?
उन्होंने सवाल खड़े किए तो मुझे जवाब तो देने चाहिए कुछ सेकंड के अंदर।
सिर्फ आप ही बोलेंगे क्या Hum Log भी बोलेंगे?
बताइए।
रहा सवाल जावेद मियांदाद के बारे में, तो जावेद मियांदाद ने उस समय इस भारत सरकार से और Shiv Sena प्रभु से उनसे सवाल किया था कि आप इतना Pakistan के खिलाफ क्यों हो, और दिलीप वेंगसरकर जो है उनको उन्होंने कहा था कि मुझे उनसे मिलना है, उनकी क्या राय है हमें समझना है।
हाँ। हम्म
उस समय दाऊद इब्राहिम और जावेद मियांदाद का कोई रिश्ता नहीं था, और जब Shiv Sena के सुप्रीमो ने उनको बुलाया जावेद मियांदाद को, तो उनको कहा कि पिछले कई सालों में, कई दशकों में जिस तरीके से Pakistan हमें बार बार तकलीफ दे रहा है, तो देखिए हमारे ऊपर कितने जख्म हो रहे हैं।
हम्म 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 जी
और इस बात को जावेद मियांदाद ने माना था और उसने Pakistan में जाके इस बात को मीडिया के सामने दिया था कि Pakistan की तरफ से काफी गलतियां हो रही है, जिसके लिए हिंदुस्तान के अंदर Artist हो या कलाकार हो या कोई क्रिकेटर हो, उसको तकलीफ भुगतनी पड़ती है।
हम्म ठीक काबुल ऋषि, आपने परफॉर्म किया है पाकिस्तानी Artist के साथ, क्या कभी आपको ऐसा लगा जो अभिजीत ट्वीट कर रहे हैं कि नेशनलिज्म फर्स्ट गाना बजाना लेटर, आपको कभी लगा ऐसे भाई गाना बजाना बाद में करेंगे, मेरा जो देशभक्ति का जज्बा है वो इससे आहत हो रहा है?
आ, मैंने शफकत अमानत अली जी के साथ परफॉर्म करा है।
जी।
मैं ये बात सबके सामने बोलता हूँ और हर बार बोलता हूँ कि उन जैसा इंसान मैंने अभी तक I am yet to meet a person like him, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा डाउन टू अर्थ, बहुत ही प्यार से बात करने वाले, बहुत ही इज्जत देने वाले और यहाँ के लोगों को बहुत रिस्पेक्ट करते हैं। उनके शोज़ में गया हुआ हूँ, मैंने उनके साथ खुद परफॉर्म करा है। जितना उन्होंने मेरे को प्रमोट करा है, जितना उन्होंने मेरे लिए मेरे को जितना इनकरेज किया है, तो मैं तो उनके लिए मतलब मेरे लिए तो he is an inspiration for me.
तो आपको कैसा लगेगा जब ये रोक दिया जाए और ये जो बात कर रहे हैं कि नेशनलिज्म जो है उसको पहले देखना चाहिए और पाकिस्तानी Artist को यहाँ आने ना दिया जाए, यानी कि आप लोग भी वहां ना जाएं।
ये तो बहुत सीधी सी बात है कि अगर आप एक आ, ये जो एक्सचेंज प्रोग्राम्स होते हैं यहाँ पे कि आप यहाँ के Artist वहाँ जाते हैं, वहाँ के यहाँ आते हैं, यहाँ पे दोनों तरफ के लोगों को देखते हैं, उनसे बात करते हैं और मिलते हैं और उनका संगीत आप, आप कुछ उनसे सीखते हैं, कुछ बात वो आपसे सीखते हैं, वो आप ख़त्म कर देंगे तो बचेगा क्या यहाँ पे?
हम्म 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 जी
मैं मानती हूं कि जो पड़ोसी देश हैं, हम एक दूसरे को चुन नहीं सकते।
जी,
अब हमने Pakistan के साथ सत्तर साल लड़ाई करके देख लिया, अब कितने बरस और हम जंग करते रहेंगे, फौजों पर और हथियारों पर पैसा खर्च करते रहेंगे, गरीबी मिटाने की जगह, भूखमरी मिटाने की जगह।
जी जी हम्म हम्म
तो मैं तो समझती हूँ कि जंग का और हिंसा का कोई भविष्य नहीं होना चाहिए और हम जहां भी प्यार की बात कर सकते हैं, दोस्ती की बात कर सकते हैं, हमें करना चाहिए।
जी हम्म जी हम्म हम्म अशोक पंडित जवाब देना चाह रहे हैं इस पर।
हकीकत में बिलीव करता हूं मैं, सपन, सपनों में बिलीव नहीं करता। ये जो मैडम ने एक, एक लंबा चौड़ा प्रवचन दिया, मैं तो इस चीज में बिलीव करता हूं और हर हिंदुस्तानी इस चीज में बिलीव करता है।
हम्म हम्म
ये जो प्रवचन अगर आप Pakistan में जाके दे तो ज्यादा बेटर होगा। हमें, हमको ये प्रवचन देने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हिंदुस्तान जो है, क्योंकि हिंदुस्तान जो है, क्योंकि हिंदुस्तान, मैडम मेरी बात सुनिए,
बहुत दिया है, बहुत दिया है, बहुत दिया है वहां पर। हाँ,
जी जी
आप ही की सुन रहे हैं हम तो।
हिंदुस्तान जो है इस चीज में बिलीव करता है और हिंदुस्तानी इस चीज में बिलीव करता हूं।
हम्म
जगजीत सिंह जी की जिनकी बात आप कर रहे हैं, मैं जगजीत सिंह का बहुत क्लोज घनिष्ठ मित्र था।
जी।
जगजीत सिंह खुद इस, इस चीज में बिलीव करते थे कि पाकिस्तानी आर्टिस्टों को हिंदुस्तान में नहीं परफॉर्म कर देना, करने
That's a lie.
झूठ है,
That's a lie.
देना चाहिए।
झूठ है, झूठ,
तीसरी बात,
That's a lie.
झूठ, झूठ,
तीसरी बात,
That's a big lie.
हाँ हाँ
झूठ, झूठ,
आ, अरे अरे अगर ये Pakistani Singer बोल रहे हैं
सर, वन सेकेंड।
That's a
और ये आम आदमी पार्टी का आदमी बोल रहा है
झूठ।
हाँ
तो ये आम आदमी पार्टी की आदत है। तो सुनिए मेरी बात।
हम्म तो क्या जगजीत सिंह ने कभी जाके परफॉर्म नहीं किया Pakistan में?
और तीसरी बात, तीसरी बात, अगर, अगर, अगर उनको, उनका वीजा, उनका वीजा कैंसिल किया गया,
बहुत किया है।
हम्म हम्म
उनका वीजा कैंसिल किया गया जब हिंदुस्तान ने प्रोटेस्ट किया, उसके बाद जबरदस्ती उन्होंने उनको अलाउ किया।
संजय रजौरा।
ये पिछले, पिछले कुछ सालों में ना इस देश में जमात इकट्ठी हो गई है जो नेशनलिज्म का सर्टिफिकेट लेके घूम रहे हैं। इतने ग्रेजुएट्स नहीं है इस मुल्क के अंदर जितने वो लोग हैं जो दे रहे हैं कि नेशनलिस्ट हो आप, नेशनलिस्ट हो। और अगर ये कहना कि भाई Artist और नेशनल, मेरा नेशनलिज्म पहले आता है, मैंने नहीं देखा है कि कभी भी किसी Artist ने अपनी Art छोड़ के नेशनलिज्म के जरिए अपना पेट भरा है।
हम्म हम्म हम्म
तो उसके लिए क्या चॉइस आप दे रहे हो कि अपना काम धंधा छोड़ के बोले नेशनलिज्म से मेरा भूखा बैठ जाए?
अगर ये पैसे कमाने के लिए भी कर रहे हैं तो गलत क्या है भाई? उनकी, उनका वो पेशा भी है, कला जो है वो उनका पेशा भी है, तो पैसे कमाने में गलती क्या है?
दुर्भाग्य यह है कि देश के जो शहीद है उनकी रोने की जो आवाज है वो सुनने के लिए यहाँ पर किसी को फुर्सत नहीं है।
हम्म हम्म
Pakistan का खाली संगीत सुनना है ताकि इन लोगों को फंडिंग मिला है शायद Pakistan से कि आप हमारी दलाली करो हिंदुस्तान में जाके,
मैं आप हाँ हम्म
हमें तो लग रहा है आपको फंडिंग मिली है कहीं से।
हम मीडिया का ध्यान बटाएंगे, देश का ध्यान बटाएंगे, हम संगीत के जरिए आपको ध्यान बटाते हुए वहां पे हमारे आतंकवादी लोग वहां पे हिंदुस्तान के अंदर भेज देंगे।
एक बात, एक बात।
आप ध्यान बटाने की कोशिश करो, हमारे पास से पैसा लो। नर्मा जी, मेरी खाली आपसे दरख्वास्त है,
सर बहुत अच्छी स्क्रिप्ट है, पंडित साहब को दे दो।
हाँ।
जब चार दिन पहले, जब चार दिन पहले अभी जो कसूरी जो कोई है Pakistan के एक्स फॉरेन मिनिस्टर, जिनके कार्यकाल में कारगिल हुआ था, काफी जवान शहीद हुए थे।
हाँ। हम्म। जी जी।
चार दिन पहले जब दिल्ली में उनके ये किताब का विमोचन हो चुका था, तो दोबारा क्या जरूरत थी Mumbai में दोबारा लॉन्च करने की? ये जानबूझ के इन्होंने तय किया है, इस देश के जो शहीद जवान है इनके परिजन हो, इस देश के जो देशभक्त है, इनकी भावनाओं को हम कुचलेंगे।
हम्म।
इन्होंने जानबूझ के तय किया है, इसलिए चार दिन के बाद दोबारा Mumbai में आ रहे लोग।
किन्होंने तय किया है? किसने तय कर दिया है?
इन्होंने तय किया था कि इनको पैसा मिलता है Pakistan के जरिए, ऐसे भी देश के लोगों की अभी भावना हो चुकी है।
शिव, आप कह रहे हैं अरविंद भोसले के सिर्फ शिव, Shiv Sena जो है वही देशभक्त है, जो आपकी सहयोगी बीजेपी वो भी देशभक्त नहीं है।
किसको क्या करना है वो सोचे।
हाँ।
रहा सवाल इस देश के जो नागरिक है, देशभक्त है, वो अपना सोचेंगे ताकि हमें संविधान के जरिए अधिकार मिला है, उस अधिकार का Hum Log जरूर चयन करेंगे, उसको हम बचा के रखेंगे।
हम्म। ठीक है, ठीक है। अशोक पंडित, एक बात मैं आपसे कहना चाह रही हूं, उन्होंने कहा कि शहीदों की आवाज कोई नहीं सुन रहा और पाकिस्तानी लोगों के गाने सुन रहे हैं, पर यह जमाना इंटरनेट का भी है, जैसे संजय ने भी कहा था अभी कुछ देर पहले, आप यूट्यूब पे सुन लेंगे भाई, उसको लोग सुन ही रहे हैं। अब ऐसा तो नहीं कि आप उनके बेडरूम में आके चेक कीजिएगा कि क्यों सुन रहे हैं गाना।
देखिए, हमारा फर्ज है, हमारी ड्यूटी है कि ये पाकिस्तानी कलाकार हिंदुस्तान को अपना एटीएम सेंटर ना समझे।
अच्छा।
अगर यहां पर पैसे कमा रहे हैं तो हमारे दुख और दर्द के साथ जुड़िए और कंडेम करिए कि Pakistan जो हरकतें कर रहा है वो गलत कर रहा है।
हम्म। अच्छा। ठीक है, ठीक है, ठीक है।
म्यूजिक का पॉलिटिक्स से पहली बात कोई लेना देना है ही नहीं दूर दराज तक। एक दो कंट्रीज जिनके बीच में थोड़ा टेंशन चल रहा है, अगर उसको कोई चीज़ साथ लाती है, आप देखते हैं लोग कितने टाइम से इतने तरह के प्रोग्राम्स कर रहे हैं, Artist आते हैं वहाँ से यहाँ के वहाँ जाते हैं, सो उनको बेसिकली जो चीज़ जो साथ ला रही है वो है म्यूज़िक अपने आप में।
हम्म। जी जी। हम्म।
तो म्यूज़िक एक इतना बड़ा, और आप उसी को हटाना चाह रहे हैं, and then on top of that you are saying कि एटीएम बना रखा है।
एटीएम वाली बात तो इसलिए भी बोली ना कि हमने पिछले साल से ना बड़ा शोर मचाया ना, सबके अकाउंट में पंद्रह लाख रुपए आ रहे हैं, तो दूर दूर से लोग निकालने आ रहे हैं उसको, वो हो सकता है इसलिए इन्होंने एटीएम बोल दिया हो।
मैं एक छोटा सा ब्रेक ले लेती हूँ, यहाँ पर वापस आऊंगी। मुझे मालूम है अशोक पंडित जवाब देना चाहेंगे इस पर, अरविंद भोसले जवाब देना चाहेंगे। और जो वो दोनों बात कह रहे हैं दरअसल ये कि अगर कुछ जाहिर तौर पे जंग ना भी छिड़ी हो तो एक जंग है हिंदुस्तान Pakistan के बीच में, और इसलिए जो कल्चरल एक्सचेंजेस हैं, जो सांस्कृतिक आदान प्रदान, जो कलाकार इधर उधर जा रहे हैं, वो भी बंद होना चाहिए, क्योंकि ऐसी मोहब्बत का क्या फायदा जब अंदर अंदर नफरत फैली है। ये उनके कहने का लब्बो-लुबाब है। एक छोटा सा ब्रेक, वापस आते हैं इस चर्चा पे।